दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि पाकिस्तान इस वक्त आर्थिक संकट से जूझ रहा है और ऐसे में वो पूरी दुनिया में घूम रहा है और जगह-जगह से पैसों की मदद मांगने में लगा हुआ है। भारत से भी पाकिस्तान के रिश्ते अच्छे नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर भारत मदद करने के लिए आगे आता है तो पाकिस्तान उससे मदद लेने के लिए बिल्कुल मना नहीं करेगा, क्योंकि पाकिस्तान के इस वक्त हालात ही इतने ख़राब चल रहे हैं। लेकिन भारत भी अब पहले जैसा नहीं रहा जो अपने पैर पर ही कुल्हाड़ी मारकर पाकिस्तान की मदद करे और बाद में जाकर उसी मदद का इस्तेमाल करके वो भारत में आतंकवाद फैला सके और कश्मीर में स्थिति बिगाड़ सके। इसलिए भारत ने मदद के बदले शायद बड़ा समझौता करने का सोचा है और शायद यही वजह है कि भारत ने पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ को भारत बुलाया गया है। और इस बार पाकिस्तान के रक्षा मंत्री जब भारत आएंगे तो अजीत डोभाल उनके साथ एक बहुत ही बड़ी डील करने वाले हैं। ऐसे में दोस्तों, क्या है पूरी खबर, चलिए अब आपको इस बारे में थोड़ा सा विस्तार से बताते हैं। दरअसल खबर यह है कि पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ अप्रैल में भारत की नई दिल्ली में होने वाले शंघाई सहयोग संगठन की बैठक में शामिल होने आ रहे हैं और ये निमंत्रण पाकिस्तान को भारत की तरफ से दिया गया है। आपको बता दें कि भारत हमेशा से ये कहता आया है कि आतंकवाद और बातचीत दोनों साथ-साथ नहीं हो सकती और इसलिए ये कयास लगाया जा रहा है कि भारत अपनी सुरक्षा को लेकर पाकिस्तान के साथ कई बड़ी-बड़ी डील कर सकता है और मजबूरन पाकिस्तान के पास अभी कोई रास्ता भी नहीं है भारत की बात मानने के अलावा, क्योंकि कभी यही पाकिस्तान ये कहा करता था कि कश्मीर मुद्दा जब तक नहीं सुलझता तब तक हम भारत के साथ अपने रिश्ते को बेहतर नहीं कर सकते। लेकिन जब से पाकिस्तान में भुखमरी छाई है तब से वो घुटनों पर आ गया है और मिन्नतें कर रहा है कि भारत उससे बात कर ले और इस वक्त पैसों के लिए पाकिस्तान कुछ भी कर सकता है, फिर चाहे उसे कोई भी काम क्यों ना करना पड़े या फिर चाइना के साथ समझौता ही क्यों ना करना पड़े अपनी ज़मीन का और अपने ज़मीर का। तो ऐसे में ये कोई चौंकाने वाली बात नहीं होगी अगर वो पाकिस्तान में बैठे आतंकवादियों का भी सौदा कर लें। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। हम बात कर रहे हैं आतंकी संगठन लश्कर तैयबा के नेता और मुंबई आतंकी हमले के मास्टरमाइंड हाफिज सईद की। लश्कर के शीर्ष आतंकी कमांडर और 26/11 के मुंबई आतंकी हमलों के मुख्य साजिशकर्ता जकीर उर रहमान की, इसके साथ ही पाकिस्तान स्थित जैश ए मोहम्मद आतंकी संगठन के संस्थापक मसूद अजहर और भगोड़े अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम की, जो पाकिस्तान में बैठे हैं और यूएन भी इन्हें ब्लैक लिस्ट में डाल चुका है। अब बताया जा रहा है कि भारत पाकिस्तान की मदद के बदले इन आतंकियों को सौंपने के लिए कह सकता है। ऐसे में पीएम मोदी के भरोसेमंद अजीत डोभाल बड़ा दांव चल सकते हैं। बहरहाल देखना ये होगा कि पाकिस्तान के रक्षा मंत्री या विदेश मंत्री भारत आते हैं या फिर नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में बैठे आतंक के आका कभी नहीं चाहेंगे कि उनकी मौत का सौदा इस तरह से किया जाए। और जो इसके अलावा पहले अगर बात करें तो पाकिस्तान की तरफ से ऐसी ही मीटिंग में कोई भी शामिल नहीं हुआ था और पाकिस्तान में हाल ही में हुई ऐसी मीटिंग में आने से भी बहाना कर दिया था। ऐसे में ये मुमकिन है कि इस बार भी पाकिस्तान इस मीटिंग में शामिल ना हो। तो दोस्तों, ऐसे में इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।